नमस्कार, बहुत स्वागत है आपका। अगर आप हमसे अभी अभी जुड़े हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लें और वीडियो पसंद आए तब लाइक करें। दोस्तों, कोई अपना ही क्यों ना हो, लेकिन कुछ ऐसी चीज़ें होती हैं जो कभी भी किसी को नहीं देना चाहिए, वरना माँ लक्ष्मी आपका साथ छोड़ सकती हैं। तो चलिए हम शुरुआत करते हैं महिलाओं से, क्योंकि महिलाएँ कोमल हृदय की होती हैं और बहुत जल्दी दूसरों की बातों में आ जाती हैं। दोस्तों, किसी भी महिला को भूल कर भी अपने पैर की बिछुआ, जो आप पैर की उंगलियों में पहनती हैं, बिछिया जिसे भी कहते हैं, कम से कम पहनी हुई बिछिया कभी किसी को मत दीजिएगा, वरना आपके लिए ये बहुत ही विनाशकारी साबित हो सकता है। आप नई दे सकती हैं, पर अपना पहना हुआ अपनी बहन को, माँ को, ननद को, किसी को भी ना दें। इस बात का हमेशा ही ध्यान रखिएगा। दोस्तों, दूसरी बात है सिंदूर। हमारी बहुत सारी माताएँ बहनें क्या करती हैं, एक ही किया से, जिसे हम सिंदूर रखने के डिब्बा को किया भी कहते हैं, तो उससे ही बहुत कोई सिंदूर एक साथ ले लेती हैं, शेयर करती हैं। नहीं, आप क्या अपने पति को शेयर कर सकती हैं? नहीं ना। फिर सिंदूर को क्यों शेयर करना? आप ये भी शेयर ना करें, बल्कि एक नया डिब्बा रखें जो दूसरों के लिए ही होना चाहिए। आप ऐसा ही करिए, आपके लिए अच्छा रहेगा। दोस्तों, चलिए अब हम अपने मूल टॉपिक पर आते हैं। वो कौन सी ऐसी चीज़ है जो कभी किसी को नहीं देनी चाहिए? सबसे पहली है, आप जिस पेन को यूज करते हैं लिखने के लिए, साइन करने के लिए, उस पेन को कभी किसी को ना दें। आप एक्स्ट्रा पेन रखें, उसे दें, पर अपना, अपने लिए जो खुद आप पेन यूज करते हैं उसे मत दीजिए, वरना आर्थिक रूप से परेशानियां आपके जीवन में आ सकती है। दोस्तों, कहते हैं किसी और की घड़ी पहनने से आपके प्रोफेशनल लाइफ में कहीं ना कहीं आर्थिक नुकसान हो सकता है। तो आगे से याद रखिएगा, आप घड़ी खुद की पहने वरना ना पहने, पर किसी और की मत पहनिएगा, ये भी आपके लिए शुभ नहीं होगा। अक्सर लोग क्या करते हैं, धूमधाम से शादी तो करते हैं, लोन भी लेते हैं और कर्ज में डूब जाते हैं। लेकिन ये तो ठीक है, लोग बाद में धीरे-धीरे कर्ज उतारते हैं, पर सगाई की जो अंगूठी होती है उसे कभी भी कर्ज के पैसे से मत लीजिएगा, ये अच्छा नहीं माना जाता। आप जितने भी पैसे आपके पास हैं, आप अपनी पैसे से ही उस अंगूठी को खरीदिए, कर्ज के पैसे से मत लीजिए। दोस्तों, कहते हैं साबुन, जो हमारी स्किन सेहत से इनका सीधा संबंध होता है, किसी और का यूज किया हुआ साबुन आप इस्तेमाल मत कीजिए, वरना गंभीर बीमारियां होने का भी यहाँ पर चांस बना रहता है। तौलिया, बैक्टीरिया, फंगस बहुत कुछ होते हैं, और अपना तौलिया तो कभी किसी से शेयर ही मत कीजिए, क्योंकि दूसरों के शरीर में क्या है नहीं है वो आपके पास आ सकता है। इसलिए घर में भी एक नियम बना ले, सब कोई अपना अपना तौलिया यूज करे, ये ज़्यादा बेहतर रहेगा। रेजर, अभी तो बहुत सारी बीमारियाँ फैल रही हैं तो ऐसे में रेजर कभी कभी क्या होता है, आप सेव करते हैं, आपकी थोड़ी सी स्किन कट गई, ब्लड आ गया, वो रेजर में लग गया। अब किसी और को क्या बीमारियाँ हैं और उसका अगर आपके पास आ गया तो मुश्किल बढ़ेगी। इसलिए अपना रेजर खुद यूज़ कीजिए, किसी दूसरे को भूल कर भी मत दीजिए। दोस्तों, कहते हैं नेल पॉलिश जो आप लगाती हैं नाखून में या फिर लिप बाम, अगर उंगली से लेकर लगाती हैं तो ठीक है, वरना ओठों से ओठों में लगाने का सिस्टम अगर आप खुद अपने ओठों में खुद से लगाती हैं तो वो वाला किसी और को मत दें, ये अच्छी बात नहीं होती है। अगर हम असली मुद्दे पे आएँ तो महिलाएँ कभी भी भूल कर भी रात में दही किसी को भी ना दें। अगर आप किसी को दही देती हैं तो आपके घर से लक्ष्मी माता बहुत जल्दी रुष्ट हो सकती हैं। इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। दही देने से माँ लक्ष्मी आपसे नाराज़ हो जाती हैं और फिर लाख प्रयास करने के बाद भी आपके घर में बहुत मुश्किल से ही आएंगी। दोस्तों, शनिवार के दिन चांदी के आभूषण खरीदकर किसी को भी उपहार में नहीं देना चाहिए। ऐसा करने से आप कर्जदार बन जाते हैं, यानी आप कर्ज में फंस सकते हैं। याद रखिए, शनिवार के दिन सफ़ेद मोती खरीद कर अगर किसी को भेंट करते हैं तो फिर दुर्घटना के भी योग बन जाते हैं। तो याद रखिएगा, शनिवार के दिन चांदी सफ़ेद मोती खरीदिए, पर खुद के लिए। वैसे शनिवार को सोना खरीदना अच्छा होता है, चांदी खरीदना शुभ नहीं होता, इस बात का हमेशा ध्यान रखिएगा। शनिवार के दिन तांबे के बर्तन दान करने से घाटे होने लगते हैं व्यापार में, खास ख्याल रखिएगा इस बात का आप। और शनिवार के दिन चमेली के तेल या फिर इत्र किसी को भेंट करने से बीमारियां परेशान करती हैं। दोस्तों, गणेश जी और लक्ष्मी जी की तस्वीर, मूर्तियां लोग अक्सर क्या करते हैं, गिफ्ट में दे देते हैं। नहीं, ये गलत है। गणेश जी जो आपके घर में खुशियों को लाते हैं, माँ लक्ष्मी जो धन की बरसात करती हैं, अगर आप किसी को गिफ्ट में दे देंगे तो भला आपके पास क्या बचेगा। इसलिए आगे से ध्यान रखिएगा और दोबारा सोचिएगा ज़रूर कि लक्ष्मी जी को आप कैसे किसी को दे सकते हैं। कहते हैं सोना और चांदी अगर आपके बहुत करीबी हैं कोई तभी गिफ्ट दें, वरना दूसरों को ना दें तो अच्छा है। रुमाल जो आमतौर पर हम सभी यूज करते हैं, किसी को भी रुमाल गिफ्ट में नहीं करना चाहिए, नहीं देना चाहिए। कहते हैं ऐसा करने से आपके रिश्ते कमज़ोर होते हैं। जूते, चप्पल, ये सभी चीज़ें किसी को भी गिफ्ट में ना दें और ना ही किसी से लें, रिश्ते खराब होंगे आपके। अगर आपको किसी को देना है तो कुछ पैसे ले लें, दस, बीस, पचास, जैसी आपकी इच्छा है कुछ ज़रूर ले लीजिए। तो दोस्तों, इन छोटी-छोटी जानकारियों से आप अपने जीवन को खुशहाल बना सकते हैं। हम आपसे विदा लेते हैं। वीडियो पसंद आए तो लाइक कर सब्सक्राइब करें। धन्यवाद। हर हर महादेव।